मेरा एक सवाल है, काहे काहे विद्युत सर, काहे इस मूवी में काम की हो, मतलब क्या जरूरत थी? नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा the power movie के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया महेश मंजरेकर ने। इसके अंदर कास्ट Shruti Haasan, Vidyut Jammwal, Jisshu Sengupta और बाकी अन्य कलाकार। आमतौर पर मैं ये कहता हूं कि इतना करने के बाद मैं कहता हूं चलिए थोड़ा बहुत इसकी वीडियो, इसकी कहानी के बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन इस बार यार मैं खुद कंफ्यूज हूं, इसकी कहानी क्या है। इसकी एक परसेंट भी कहानी मेरे पल्ले नहीं पड़ी। अब क्रिस्टोफर नोलन जैसे इंसान को भी अगर ये कहानी बताई जाए, उनको दिखाई जाए, तो यार वो खुद अपने मतलब सर में दर्द हो जाएगा उनके, वो चक्कर खा के नीचे गिर जाएंगे। वो यही सोचेंगे भाई साहब ये क्या बना दियो। और मुझे लगता है, पर्सनली मुझे लगता है जो इसके जो मेकर्स है ना, उनको रियली में ये मूवी देखनी चाहिए और एनालिसिस करना चाहिए कि उन्होंने क्या बना दिया। और जब उन्हें पता चल जाए उन्होंने क्या बना दिया, फिर ये सोचना चाहिए उन्होंने ये क्यों बनाया है। अगर इस मूवी के मेकर्स ने इसे एंटरटेनमेंट के तौर पर बनाया है तो भाई साहब इसके अंदर जीरो परसेंट एंटरटेनमेंट है। अगर इन्होंने एंटरटेनमेंट के अलावा बोर करना या इरिटेट करने के ऊपर, मतलब इस पर्पस पे बनाए, तो डेफिनेटली इस चीज के ऊपर ये खरी उतरी है, हंड्रेड परसेंट खरी उतरी है ये। इस मूवी में डायरेक्शन, स्क्रीन प्ले, इतनी ज्यादा इसके अंदर कमियां हैं कि अगर एक एक चीज को मैं पॉइंट आउट करने बैठा तो ये पूरी की पूरी जो वीडियो है वो दो से तीन घंटे लंबी बन जाएगी। आमतौर पर मैं कहता हूं कि यार हमें मूवी के अंदर लॉजिक यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि एज ए एंटरटेनमेंट के तौर पर हमें देखने को जा रहे हैं तो वहां पे काल्पनिक लाइफ या काल्पनिक दुनिया हमें देखने को मिलती है जो रियल लाइफ में नहीं हो सकता, वो थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट के तौर पर हमें इलॉजिकल तरीके से दिखा दिया। लेकिन भाई साहब इलॉजिकल की भी एक लिमिट होती है, उस लिमिट को पार मत करो यार, वो बहुत ज्यादा भद्दा लगता है, गंदा लगता है, चीप लगता है। अभी मैं आप लोगों के साथ कुछ एक सीन डिस्कस करना चाहूंगा। मैं पूरे सारे सारे के सारे सीन तो नहीं डिस्कस कर सकता, लेकिन इसके सारे के सारे सीन ही वाहियात लगे मुझे। फिर भी एक दो सीन जैसे डिस्कस करूं तो एक सीन है जिसके अंदर Vidyut Jammwal हॉस्पिटल में लड़ रहे हैं, दो फाइटर, मतलब दो उनके खिलाफ जो गुंडे खड़े हैं और ये लड़ रहे हैं। लड़ते लड़ते ये मतलब उनको हराने के बाद डॉक्टर के पास पहुंचे। डॉक्टर के पास जाके इनको बताने लगे कि मैं मेरे पिता के ऊपर अटैक हो रहा है कि पुलिस का है। तो यहां पर जब वो ये डॉक्टर से बात कर रहे थे तो उनके कपड़े बिल्कुल साफ, उनके हाथ बिल्कुल साफ, उनके बाल एकदम सेट, कोई भी कुछ भी निशान निशान बिल्कुल भी नहीं हुआ हुआ, मतलब जैसे कि लड़के आए नहीं। मतलब और देखो सीन को ज्यादा देखो तो उसके अंदर भाई साहब वो लड़ रहे हैं, जमीन पे गिर रहे हैं, वापस खड़े हो रहे हैं, तो पूरा फुल ऑन मतलब कहीं ना कहीं तो मिट्टी लगी होनी चाहिए थी। फिर डॉक्टर से मिलने के बाद वो तुरंत पुलिस के पास जाते हैं और पुलिस के पास जैसे जाते हैं तो उनके कपड़े मैले हुए हुए हैं। यार इतनी जो ये इतनी घटिया घटिया चीजें जो इन्होंने दिखाई, ये डायरेक्शन आए, बहुत ज्यादा बेकार लगता है, बहुत चीप फीलिंग देता है यार। अगर इन छोटी छोटी चीजों की ही ध्यान नहीं रखेंगे ना तो मूवी जो है वो यार वो बहुत ज्यादा गंदी लगने लगती है, बहुत ज्यादा डल लगने लगती है। और केवल ये अकेला ये एक सीन नहीं है, इसके अलावा एक और सीन है, उसके अंदर तो यार मुझे हंसी आ रही थी लिटरली, और सर में दर्द हो रहा था ऊपर से कि एक में या एक सीन में क्या होता है, Vidyut Jammwal को गोली लगती है और वो तालाब में गिर जाते हैं। और फिर तालाब में गिरने के बाद काफी टाइम हो गया गिरे हुए, उसके जो उनका बेटा है Vidyut Jammwal का मूवी के अंदर, उसको कोई मारने जा रहा है। फिर अचानक से पानी में से निकल के आते हैं, तीन गोलियां लग चुकी हैं, पानी में गिरे हुए काफी टाइम हो चुके हैं, लेकिन जैसे ही बेटे को पता चलता है कि वह बेटे को कोई गोली मारने वाला है, तो ये इंसान Vidyut Jammwal पानी से उठता है, सीधा उठता नहीं, उड़कर आते हैं। और उड़कर भी कैसे भाई साहब, उनकी गर्दन जो, जैसे मैंने देखा ये सीन कि उनकी गर्दन ऑलरेडी बाहर थी यार, इतनी डिटेलिंग यार, इतनी खराब डिटेलिंग करते हुए ना, इतनी बहुत ज्यादा भद्दा लग रहा था वो। बट जैसे वो बाहर आए, अपने बेटे को बचाया, उस गुंडे को मारा, और वहीं बेटे को बचाने के बाद वहीं ढेर हो गए खुद भी, और ऐसे मतलब बेहोश हुए, पता नहीं जो भी हुआ। फिर उसके कुछ टाइम, मतलब दो तीन मिनट, मिनट भी नहीं, कुछ एक सेकंड के बाद उनकी जो प्रेमिका है, परी जो नाम है, उसके ऊपर एक गुंडा आ जाता है उसको मारने। फिर तभी फिर खड़ा होता है इंसान Vidyut Jammwal और उस गुंडे को मार के फिर गिर जाता है। अब मैं स्पॉइलर दे रहा हूं, बुरा मत मानना, Vidyut Jammwal इस गुंडे को मारकर खुद भी मरता है और साथ में इसकी प्रेमिका भी मरती है। ऐसे नहीं कोई गोली मार देते हैं, अपने पति, अपने पति नहीं, अपने प्रेमी को मरते हुए खुद भी मर जाती है। मेरा एक सवाल ये है कि यार उस गुंडे को क्यों मारा? वो एट दी एंड मार ही तो रहा था, तुम भी मर रहे थे, वो प्रेमिका भी मर रही थी, वो गुंडे तो, गुंडा तो जिंदा रह जाता है यार। ये तीन लाइफ गई यार वहां पे, <laughs> क्या मतलब बनता है यार, उस इंसान को तो जिंदा रहने देते, वो एटलीस्ट काम कर रहा था अपना। इतना इलॉजिकल, इतना इरिटेटिंग, इतना घटिया, इतना बेकार चीज मैंने देखी ना यार। ये power नहीं है यार, बिल्कुल इसमें कोई power नहीं है, इतना घटिया चीज। और मैं सच कहूं यार, ना इसमें कहानी है, ना इसमें करेक्टर डेवलपमेंट है। और इसके बाद अगर आप परफॉर्मेंस की बात करो तो आप उसको जज भी नहीं कर पाओगे यार, परफॉर्मेंस कहाँ है इसके अंदर ऑब्वियसली। और एक चीज जो मैं ये जो मूवी देख रहा था ना, मुझे ऐसा लगा कि जो इसका, इसके जो राइटर है ना, वो भाई साहब एट द स्पॉट स्क्रिप्टिंग कर रहे हैं कि हाँ ये वाला, ये अपना हो चुका है, ये वाला सीन हो चुका है, भाई अगला सीन क्या करना है। राइटर के पास, डायरेक्टर राइटर के पास जाते हैं, भाई साहब बताओ आगे क्या करना है, वो डायरेक्टर राइटर लिख रहे हैं, हाँ अच्छा अच्छा ऐसा हो गया तो चलो इसको मार दो, इसको उड़ा दो। मतलब एट द स्पॉट वो खुद डिसाइड कर रहे हैं कि भाई साहब क्या करना है, कैसे करना है। <laughs> खिचड़ी भाई साहब, मैं इसको खिचड़ी भी नहीं कह सकता, मैं क्या कहूँ यार इसको, क्या कहानी है ये, क्या है, कहानी कहना ही बेकार है, इतना बेकार यार। अब मैं सीरियसली कहता हूं यार, हमारे देश में 44% जनसंख्या जो है वो हिंदी बोलती है यार, लगभग आधी जनसंख्या, 7% जनसंख्या तमिल, 7% कन्नड़, 7% तेलुगु। बस यहां पर है, तुम देखो सिर्फ और सिर्फ सात परसेंट जनसंख्या, सात परसेंट जो जनसंख्या है वो तमिल तेलुगु बोलने वाले हैं केवल, मतलब सात ही नहीं है, सात सात ऐसे है।
तो उनका जो कंटेंट देखते हैं ना यार, इतना जबरदस्त होता है, इतना बढ़िया कंटेंट होता है, इतना परफेक्टली उन्होंने काम किया होता है यार, देख के मजा आ जाता है। लेकिन हमारे हिंदी सिनेमा में देखो इतना बेकार, इतना घटिया कंटेंट हमारे सामने परोस के रख देते हैं ये लोग यार, इरिटेट कर देते हैं। अब देखो यार, इतनी घटिया घटिया मूवीज, इतनी घटिया घटिया सीरीज आ रही हैं, तो इस चीज की क्या गारंटी देते हैं कि हम उनके ऊपर रुपया लगाएंगे तो हमें वो एंटरटेनमेंट मिलेगा यार। सीरियसली बहुत ज्यादा बकवास है। जनता के एक तरीके से कहूं तो यार रुपए ही वेस्ट जा रहे हैं ऐसी ऐसी बेकार मूवीज या बेकार सीरीज बनाकर। अगर नहीं होती ना चीजें यार, मैं मुझे लगता है कि यार उस इंसान को छोड़ देना चाहिए, कोई जरूरत नहीं है लोड लेने की, कोई मांग नहीं कर रहा तुमसे कि भी हाँ वो चीज लेकर आओ, अगर नहीं हो रहा तो छोड़ दो यार। क्यों इंसान को, क्यों लोगों को तंग कर रहे हो, क्यों उनका रुपया वेस्ट कर रहे हो, तुम्हारा तो कुछ जा नहीं रहा, तुम तो जैसे तैसे कमा रहे हो, लेकिन भाई साहब जनता को तंग मत करो, उनका रुपया वैसे ही वेस्ट जा रहा है। बहुत ज्यादा घटिया एंटरटेनमेंट मूवी कहूंगा यार, बहुत ज्यादा घटिया मूवी है। और सच्ची दिल से बुरा लगता है जब विद्युत सर को ऐसी ऐसी वाहियात मूवी के अंदर काम दे, काम करते हुए देखता हूं मैं यार, बहुत ज्यादा बुरा लगता है। इतने अच्छे एक्टर हैं, इतने, इतना जबरदस्त एक्शन करते हैं यार, वो इतना बढ़िया एक्शन करते हैं, उनको ऐसी मूवी के अंदर काम दिया जा रहा है यार, ऐसी मूवी के अंदर सच में यार उनको कोई जरूरत नहीं है ऐसी ऐसी घटिया मूवी के अंदर काम करने की, उन्हें दूर रहना चाहिए यार। जो एक रिस्पेक्ट है ना दिल में उनके प्रति यार, नहीं चाहता यार वो ऐसी ऐसी मूवीज में काम करें, उनकी जो इमेज है यार वो क्यों डाउन कर रहे हैं यार, दूर रहे यार। बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड मूवी है, बेकार मूवी है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं दूंगा zero out of zero star. और मैं कोई उम्मीद भी नहीं करता हूं यार किसी ने मूवी देखी भी हो, ना ही देखना, बहुत अच्छा है। ढाई घंटे लंबे मूवी है यार, इतनी छोटी, मतलब इतनी लंबी मूवी कौन बनाता है यार, इरिटेट कर दिया यार, इसको काट पीट के एक घंटे की कर देते तो जैसे तैसे झेल लेते। और यार तुम बात करते हो यार, इतने अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स हैं, वो अपनी स्क्रिप्टिंग इतनी बढ़िया करते हैं, इतना अच्छे क्वालिटी में वो वीडियो लेके आते हैं और वो फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलती है यार यूट्यूब के ऊपर। और ये मूवी इसको रुपया देख के देखना, मतलब वो रुपया देकर इसको देखना पड़ रहा है, क्या गारंटी दे रहे हो यार कि हमें एंटरटेनमेंट मिलेगा, जबकि इतनी वाहियात कहानी हमें देखने को मिल जाती है। बहुत ज्यादा यार बुरा लगा, बहुत ज्यादा सर में दर्द हुआ ये ऐसी ऐसी ढाई घंटे की मूवी देखते हैं। तो बस I hope so किसी ने नहीं देखी, और मैं किसी को सजेस्ट भी नहीं करूंगा ये जाकर देखो, बहुत घटिया मूवी है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।